एक बहुत ही मज़ेदार और उतना ही हेल्दी केक का रेसिपी शेयर करूंगी आज। आज हम बना रहे हैं चॉकलेट बनाना ओट्स केक और ख़ास बात है कि इसमें मैदा नहीं है और चीनी नहीं है, यानी चॉकलेट बनाना ओट्स के साथ इसमें आटा और गुड़ भी है। तो आ गया ना मज़ा, और कितना अच्छा बना है आप देख ही पा रहे होंगे। सुपर मॉइस्ट है, सुपर टेस्टी था और काफ़ी हेल्दी है। और एक बार बनाएंगे तो सब आपके फ़ैन हो जाएंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा Su's Food Corner का ये स्पेशल केक। नमस्कार, मैं हूँ शुभंकरी और आप सबका स्वागत करती हूँ मेरा चैनल Su's Food Corner पे। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को टैप करना मत भूलिएगा। बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिए और मेरे वीडियोस को इतना पसंद करने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तो बनाना केक बना रहे हैं तो मैं यहाँ पे बनाना ली हूँ चार पाँच साइज़ का। ये छोटे वाले जो आते हैं ना चीनिया केला, ये वो है। नहीं हो तो नॉर्मल जो रेगुलर बनाना आता है तीन से चार ले लीजिएगा मीडियम साइज़ के। तो मैं ये ले ली हूँ। इसके अलावा पहला रिक्वायरमेंट है, हम आधा कप यहाँ पे दूध लेंगे, बटर Milk बनाएंगे। तो यहाँ पे मैं एक छोटी चम्मच Vinegar ली हूँ, आप नींबू का जूस भी ले सकते हैं। इसको डाल के इस दूध में हम थोड़ा सा मिला के छोड़ देंगे पाँच से दस मिनट, तब तक हमारा बटर Milk बन जाएगा। तो बटर Milk यहाँ बन रहा है, एक बड़ा वाला बॉल में ली हूँ। अब इसमें मैं डालूंगी आधा कप तेल, एक स्पेसिफिक मैं मेजरिंग कप में ली हूँ, आप चाहें तो कोई भी कप फिक्स करके ले सकते हैं। तीन चौथाई कप मैं यहाँ पे गुड़ का पाउडर ली हूँ, चीनी नहीं डाल रहे हम लोग, आप नॉर्मल गुड़ भी ले सकते हैं। तो इसमें डाल दी। अब चाहें तो रिप्लेसमेंट में शुगर भी डाल सकते हैं, यही नाप रहेगा, पर मैं यहाँ पे गुड़ ले रही हूँ। अच्छे से मिला देंगे क्योंकि पाउडर वाला गुड़ है तो बहुत जल्दी मिल जाता है। एकदम फाइन करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हम इसको दोबारा फिर फेंटेंगे। तो ये जो बनाना है उसको मैं प्यूरी बना दी और उसमें एक छोटी चम्मच में Vanilla Essence डाल दी थी। तो अच्छे से प्यूरी कर दी, पानी नहीं डालें बनाना को पीसते वक्त, केला पीसते वक्त पानी ना डालें। अब इसको अच्छे से मिला देंगे, गुड़ और तेल और केला सब अच्छे से मिल गया, प्यूरी टाइप का बन गया। अब एक छन्नी लेंगे, इसमें डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। तो एक कप मैं यहाँ पे गेहूं का आटा ले ली हूँ। तो इसको इस छन्नी में अच्छे से सीव कर लेंगे। तो मैं पहले ही बोली थी मैदा नहीं डाले हैं, गेहूं का आटा ली हूँ। Cocoa Powder ले ली हूँ एक चौथाई कप, इसको भी इसमें डाल देंगे। Baking Powder एक छोटी चम्मच और Baking Soda मैं ले ली हूँ एक चौथाई छोटी चम्मच और नमक मैं ली हूँ यहाँ पे एक चौथाई छोटी चम्मच। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर बैलेंस होता है। सब चीज़ों को ऐसे छन्नी से हम सीव कर लेंगे। जो छोटे छोटे टुकड़े हैं ना, इसको भी अच्छे से ऐसे मेल्ट कर देंगे। तो ये हो गया। अब इसके साथ जाएगा Instant Oats, जो नॉर्मल ओट्स आता है आधा कप। तो कितना हेल्दी ये है, गुड़ है, ओट्स है, आटा है। अब इसको हम मिलाएंगे।
अच्छे से एक बार ऐसे मिलाएंगे, पूरा तो ये नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें लिक्विड चाहिए। तो इसमें जाएगा बटर Milk, जो हम पहले हम बना दिए थे ना दही में नींबू या Vinegar डाल के, वो इसमें डाल देंगे। अब इसको मिलाएंगे। तो ये जो प्रोसेस है मिलाने का, मैं हमेशा बोली हूँ कट एंड फोल्ड मेथड होता है। इस तरह से फोल्ड करें और कट करें, बीच बीच में थोड़ा थोड़ा बटर Milk डालते जाएंगे, एक साथ ना डालें। इस तरह से सारा बटर Milk में डाल दी देखिए, और मुझे कंसिस्टेंसी भी ठीक ही लग रहा है, अच्छा है, मतलब ज़्यादा गाढ़ा है ना ज़्यादा पतला है। अब इसमें हम डालेंगे choco chips. Choco chips optional है, पर इससे बहुत अच्छा स्वाद आता है। आप चाहें तो डाल सकते हैं, नहीं तो ड्राई फ्रूट्स हो तो वो डाल सकते हैं। थोड़ा सा आटा छिड़क दी हूँ मैं इसमें, मैदा नहीं यूज़ कर रही हूँ। अब इसको इसी छन्नी में डाल दी ताकि एक्स्ट्रा आटा निकल जाए। इससे क्या होगा, चोको चिप्स केक के नीचे नहीं आएगा, बीचों बीच रहेगा। तो हम इसे कोट करके डालें। इस तरह से मैं डाल दूँगी देखिए। अब डाल के इसको हम मिला देंगे। तो अभी तक आपने देखा कि हमने बहुत सारे चीज़ें का अल्टरनेटिव ले लिया है। मैदा की जगह आटा लिया है, चीनी की जगह गुड़ लिया है और दही भी नहीं डाल रही हूँ, इंस्टेंट बटर Milk बनाए हैं। तो बहुत अच्छा ये रेसिपी है। तो जब ये हो जाए, हम पहले ये गरम करने के लिए चढ़ा देंगे एक डीप पैन में। मैं मीडियम फ्लेम पे एक स्टैंड रख के चढ़ा दी हूँ। तो बस ये मेरा रेडी है। उसके अलावा मैं एक केक पैन ली हूँ, इस तरह से बटर पेपर लगा दी हूँ। आप चाहें तो नॉर्मल तेल लगा के थोड़ा आटा भी छिड़क सकते हैं और उसमें मैं अपना बैटर डाल दूँगी। तो इस सीक्वेंस में करेंगे तो कोई चीज़ में जल्दबाजी नहीं होगी। पहले वो गर्म करने के लिए पैन चढ़ा दे, फिर इसको इसमें डालें, थोड़ा टैप कर लें और ऊपर थोड़ा सा मैं देखिए चोको चिप्स डाल दी हूँ। आप ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। तो जब तक हमारा ये प्रिपेयर होगा, उधर में पैन अच्छे से प्रीहीट हो गया है, दस मिनट हो गया है। मीडियम फ्लेम पे गरम किए थे, तो इसको धीरे से ये गरम होगा अभी, इसको इसके अंदर रख देंगे। और पहला पाँच मिनट आप हाई फ्लेम पे इसको थोड़ा सा रखिए और पाँच मिनट बाद फ्लेम मीडियम करके कम से कम चालीस से पैंतालीस मिनट इसको टाइम लगता है पकने में। बीच बीच में आप देख लीजिए। बहुत अच्छा मेरा बेक हुआ है। और ये देखिए मेरा ऑलमोस्ट फोर्टी फोर मिनट्स हो गया था। अब मैं इसको, इसके अंदर आपको टूथपिक डाल के दिखाती हूँ। ये पूरा साफ निकला है, मतलब ये परफेक्टली हुआ है। ठंडा होने के लिए छोड़ दें एक से दो घंटा और उसके बाद देखिए मैं दिखाती हूँ क्या सुंदर बना है। पहले साइड से चाकू से इस तरह से इसको छुड़ा देंगे। आटा गुड़ है बिना चीनी का, तभी बहुत अच्छा बना है। और देखिए बटर पेपर यूज़ किए थे, उसको मैं निकाल दी, बहुत सॉफ्ट बना है। अब इसको पीस में काट लेती हूँ। आप इसके काटने के अंदाज से जान पा रहे होंगे कि कितना सॉफ्ट है। और इस तरह से मैं इसको सर्व कर रही हूँ और मैं आपको एक्चुअली एक पास में लेके दिखाऊंगी।
कि कितना सॉफ्ट बना है। और जब मैं रख रही हूँ तो इतना मॉइस्ट है ना, मेरे हाथों में फील हो रहा है। और मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए परफेक्टली इसके अंदर जाली आया है, ऊपर से क्रस्ट कितना अच्छा है। चॉकलेट का बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर है, चोको चिप्स है, केला है, बच्चों के लिए तो बहुत अच्छा है और काफ़ी सॉफ्ट है। और देखिए कितना सुंदर अंदर मॉइस्ट है। परफेक्ट चॉकलेट बनाना केक, वो भी आटा, ओट्स और गुड़ के साथ। इससे अच्छा कॉम्बिनेशन तो मिलना मुश्किल है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये रेसिपी, आपको बहुत पसंद आएगा। मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.